हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Agri Mantra में। आज हम बात करेंगे July Month के थर्ड वीक के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs के बारे में। फ्रेंड्स, इस सेशन में हम बात करेंगे फोर्टीन ऑफ जुलाई से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें, वीडियो बहुत फ्रूटफुल और इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। और फ्रेंड्स, अगर आप इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Agri Mantra के telegram channel पर जाकर इसका PDF आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Jharkhand to launch new scheme for drought hit farmers. तो यहाँ पर झारखंड गवर्नमेंट अपने राज्य के किसानों के लिए एक स्कीम लेकर आई है जो कि रहेगी ड्रॉट हिट फार्मर्स के लिए। ऐसे फार्मर जो सूखा से ग्रसित हैं, जहां पर वर्षा काफ़ी कम हुई है, ऐसे किसानों के लिए ये स्पेशल योजना झारखंड गवर्नमेंट लेकर आई है। डिटेल में अगर हम बात करेंगे तो झारखंड की जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो करेंटली वर्क कर रहा है एक एक्शन प्लान लाने में, ताकि जितने भी ड्रॉट हिट फार्मर्स हैं करंट खरीफ सीजन में उनको थोड़ा कंपनसेशन दिया जा सके। आगे अगर हम बात करेंगे तो ये फ्राइडे बाईस जुलाई से स्टार्ट हुआ है और फार्मर अब एबल है, वो एक पोर्टल बनाया गया है जिसका नाम है झारखंड राज्य फसल राहत योजना। इसको आप योजना का नाम भी बोल सकते हो और ये पोर्टल भी है। इस पोर्टल पे जाके फार्मर को खुद रजिस्टर करना पड़ेगा और वहाँ से उसके बाद उसको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। अगर हम फाइनेंशियल हेल्प की बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम जो कंपनसेशन होगा वो डिसाइड हो जाएगा, ठीक है, मतलब डिसाइड हो गया है। लगभग यहाँ पर फाइव एकड़ लैंड पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपये का कंपनसेशन दिया जाएगा। मतलब फाइव एकड़ अगर उस पर ज़मीन है तो उसको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का कंपनसेशन प्रोवाइड किया जाएगा इस योजना के तहत। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कौन सी योजना लॉन्च की है झारखंड ने, तो इसका नाम है जे आर एफ आर वाई, ठीक है, झारखंड राज्य फसल राहत योजना इसका नाम है। और up to five एकड़ of land farmer will get twenty thousand rupees, ये आपको याद रखना है। और आपको पता है वर्षा सामान्य से पचास परसेंट इस बार कम हुई है झारखंड में, जिससे अठारह लाख हेक्टेयर में से दस प्रतिशत ऐसे भी किसान हैं जिनको बोल सकते हो जो धान इस बार नहीं बो सकेंगे, जिस कारण ऐसे किसान जो काफ़ी ज़्यादा सूखा से ग्रसित हैं, ऐसी स्थिति में वो पोर्टल पर रजिस्टर करके इस योजना का लाभ ले सकते हैं। आगे अगर हम बात करेंगे तो administration has been requested to establish district and block level panel to evaluate the real situation of paddy coverage in the relation of relation to rainfall. यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको एक चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पे एक एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट की गई है कि वो डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक लेवल पे ऐसे पैनल बनाए जो उस चीज़ को मॉनिटर कर सके, रिवेलुएट कर सके वहाँ की रियल सिचुएशन पे कितनी बारिश हुई है, कितना धान का आ, बोल सकते हो ट्रांसप्लांटिंग की गई है, बुवाई हुई है।
शोइंग हुई है उसकी। तो कहीं ना कहीं इससे क्या होगा, डेटा, एक्चुअल डेटा निकल के आएगा, जिसके आधार पर किसानों को लाभ दिया जाएगा। और ये स्टेटमेंट है मिस्टर बादल जी का, जो कि थर्सडे को उन्होंने दिया है, जो कि वहाँ के एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, ये भी आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे Jammu and Kashmir launches drone technology for agriculture activities. तो यहाँ पर एग्रीकल्चर को एक्टिवेट करने के लिए ड्रोन टेक लाया है जम्मू कश्मीर। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो Jammu Kashmir administration on Friday kick started the use of drone for spraying insecticide and other agriculture activity. तो पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया गया है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, ये फ्राइडे को हुआ है। वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इन्होंने यहाँ पर यहाँ पे कहीं ना कहीं किक स्टार्ट की है। ये एक तरह से योजना है जो कि किसानों के हित में रहेगी। किसानों की काफ़ी अच्छी एक्टिविटीज़ ड्रोन की जरिए की जा सकती हैं, जैसे स्प्रे करना इंसेक्टिसाइड का, पेस्टिसाइड का वगैरह वगैरह। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ड्रोन जो है वो अभी लॉन्च किया गया है कठुआ डिस्ट्रिक्ट में, और इस पे जो टैग लाइन है उनकी वो है वन विलेज वन ड्रोन, एक गांव एक ड्रोन। अब ये हो सकता है कि सरकार एक गांव पर एक ड्रोन खुद का चलाए, या आगे जाके हो सकता है कि किसान भी उस ड्रोन को खरीद सकता है। तो इस तरीके की योजना लाने की यहाँ पर मंशा है जम्मू कश्मीर की। आगे बात करेंगे तो उन्होंने यहाँ पर इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का स्प्रे किया है मेज क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, ऊपर से गिराकर स्प्रे किया गया है ड्रोन की मदद से, और कहीं ना कहीं ये आगे जाके किसानों को काफ़ी हेल्प करेगी, ये मानना है केंद्र सरकार का भी और जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का। आगे बात करेंगे तो ये ट्रायल जो है वो इस बार किया गया है एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज़ पे। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो कठुआ जो जगह है वहाँ का एक हिरानगा बेल्ट है, उसमें बालन पेन विलेज पड़ता है, ठीक है, वहाँ पर ये काम किया गया है, ये ट्रायल किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। और according to Pandey the purpose of introducing drone technology in the agriculture sector is to minimise the woes. Woes मतलब होता है परेशानी, मुसीबतें। तो फार्मिंग कम्युनिटी की मुसीबतों को कम करने के लिए, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में हेल्प करने के लिए ही इस ड्रोन टेक्नोलॉजी को जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट लेकर आई है, ये यहाँ पर कहना है वहाँ के ऑफिशियल्स का। तो आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में ड्रोन टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्टार्ट की गई है, तो वो जम्मू कश्मीर में है। किससे की गई है? ड्रोन से। और मेज क्रॉप पे पहला ट्रायल किया गया है, ये आपको याद रखना है। इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इस Current Affairs से। आगे बात करेंगे तो UN agency picks Rajasthan desert national park for green agriculture project. तो यहाँ पर ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट के लिए यूनाइटेड नेशंस की एक एजेंसी है, उसने राजस्थान के डेजर्ट नेशनल पार्क को चुना है। मतलब टोटल पांच नेशनल पार्क चुने गए हैं, जिसमें से राजस्थान का डेजर्ट नेशनल पार्क भी शामिल है। डिटेल में अगर हम बात करेंगे तो जैसलमेर की ये न्यूज़ है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो कि आपको पता है एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है एसोसिएटेड विद यूनाइटेड नेशंस, ये भी आप जानते हो। उसने क्या किया है, conservation of biodiversity and forest के लिए अपने भारत में वो ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट प्लान कर रही है, जिसके तहत पाँच नेशनल पार्क और सेंचुरी सेलेक्ट किए गए हैं all over the country including Rajasthan desert national park. ठीक है, ये भी आपको याद रखना है कि इन पांचों में राजस्थान का डेजर्ट नेशनल पार्क भी शामिल है, जो कि शामिल किया गया है किसके तहत, ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट, ये इसका नाम है। और राजस्थान का डीएनपी मतलब डेजर्ट नेशनल पार्क भी इसमें सेलेक्ट है। किसने किया है, यूएन की एजेंसी है, उसने इसको किया है। किस लिए किया है, conservation of biodiversity and forest के लिए। आगे बात करेंगे तो जो DNP is spread in Jaisalmer and Barmer, तो मतलब जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वो दो जिलों में फैला हुआ है, न कि केवल जैसलमेर में, उसके साथ साथ बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में भी ये फैला हुआ है। तो दोनों डिस्ट्रिक्ट कवर होंगी इस योजना के, इस प्रोजेक्ट के तहत। Area inside and outside DNP will be develop under green agriculture project. जितना भी एरिया इस डेजर्ट नेशनल पार्क के अंदर है और बाहर है, सबको ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट के तहत डेवलप किया जाएगा और वहाँ पर ग्रीनरी और ज़्यादा से ज़्यादा उगाई जाएगी। उसके साथ साथ बायोडाइवर्सिटी और फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए काम चलेगा बड़े लेवल पे, बड़े पैमाने पे। ये भी आपको याद रखना है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को अभी लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल तीन सौ लाइक का। अगर आपको हमारा इनिशिएट हेल्प सपोर्ट पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको आगे बढ़ाएं, इस वीडियो को आगे पहुंचाएं और सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच जाए, यही हमारी रिक्वेस्ट है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो हमारा आ, बोल सकते हैं हमारा जो मोटिवेशन है वो बना रहे और आपके लिए ऐसे ही weekly agriculture current affair update लेकर आते रहें। आगे बात करेंगे तो India rubber meet 2022 begin at Kochi. तो कोची में आईआरएम 2022 बिगिन हो चुका है, ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। यहाँ अगर हम बात करेंगे तो इंडिया रबर मीट 2022 ये ऑर्गेनाइज की गई है इंडिया रबर मीट फोरम के द्वारा, जो कि एक सोसाइटी है form by the rubber board और स्टेक होल्डर एसोसिएशन। तो जितने भी स्टेक होल्डर एसोसिएशन है और जो रबर बोर्ड है उसके द्वारा एक आ, बोल सकते हो सोसाइटी बनाई गई है जिसका नाम है इंडिया रबर मीट फोरम। इस फोरम ने इसको ऑर्गेनाइज किया है जिसका नाम है इंडियन रबर मीट 2022। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए फार्मर्स आए, ट्रेडर्स आए, मैन्युफैक्चरर आए, पॉलिसी मेकर आए, एग्रीकल्चर वर्कर्स आए, इकोनॉमिस्ट आए, जर्नलिस्ट आए and other involve in rubber industry. मतलब रबर इंडस्ट्री में जितने भी लोग इन्वॉल्व हुए हैं वो सारे इस कॉन्फ्रेंस में, इस मीटिंग में आए, इस बोल सकते हो ये जो मीट हुआ है इसमें आए हैं और अपनी अपनी बातें उन्होंने रखी हैं। और कहीं ना कहीं ये रबर फार्मर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सरकार उसके साथ साथ जो सोसाइटीज़ हैं वो यहाँ पर सोच रही हैं उन किसानों के लिए, उनकी बेहतरी के लिए, उनके प्रोडक्शन के लिए।
आगे बात करेंगे the demand of natural rubber will skyrocket in the coming decade according to the Satish Sharma, जो कि चेयरमैन है ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चर एसोसिएशन आत्मा के। उन्होंने कहा है कि एक सस्टेनेबल और एनवायरमेंटली फ्रेंडली एक प्लान होना चाहिए ताकि हम कंट्री और जो एनआर प्रोडक्शन और कंजप्शन है उसके बीच में जो गैप है उसको कम कर पाएँ। कहीं ना कहीं ये बात हो रही है कि एक सामंजस्य होना चाहिए, चाहे वो किसान हो, चाहे स्टेक होल्डर हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, इनके बीच में अगर एक सामंजस्य रहेगा, एक बैलेंस रहेगा तो चीज़ें अच्छे से आगे चल सकती हैं और इससे रबर फार्मर का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आप इसका PDF चाहते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है तो वो आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। बाकी आप टेलीग्राम पर Agri Mantra सर्च करेंगे तो 10,500 से ज़्यादा वहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं वो जुड़े हुए हैं, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे PDF को, तो आप ट्राई कर सकते हैं। आगे बात करेंगे तो क्लेम पेड अंडर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत जो क्लेम है वो यहाँ पर कितने प्रोवाइड किए गए हैं, कितने पेड किए गए हैं, उसकी बात करेंगे। और आपको मोटा-मोटा बता दें, इस योजना में जो फसल होती हैं रबी, खरीफ और उसके बाद हॉर्टिकल्चर और कमर्शियल क्रॉप, इनके लिए अलग-अलग प्रीमियम पे किया जाता है। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर रबी क्रॉप की तो 1.5% प्रीमियम पे करना है। खरीफ क्रॉप की बात करेंगे तो 2% प्रीमियम पे करना है। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे जो आपका एनुअल और कमर्शियल हॉर्टिकल्चर क्रॉप है उसके लिए 5% प्रीमियम पे करना है। तो ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। यहाँ अगर बात करेंगे तो 2018-19 में 28,464 क्लेम जो है वो पेड किए गए हैं। 2019-20 में 26,413 क्लेम जो है वो पेड किए गए हैं। 2020-21 में 17,932 क्लेम पेड किए गए हैं। और 2021-22 में खरीफ सीजन में 2021 सीजन केवल यहाँ पे इंक्लूड है, तो केवल 7,558 क्लेम जो है वो पेड किए गए, ये भी आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे तो no adverse impact on of wheat ban on farmer. इसका मतलब है तोमर जी ने बोला है कि कोई भी एडवर्स इम्पैक्ट नहीं पड़ा है वीट एक्सपोर्ट को बैन करने से फार्मर्स पर, ये कहना है हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी का। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने बोला है कि कोई भी वीट क्राइसिस नहीं है भारत में और ना ही कोई एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है export of ban of wheat, मतलब वीट के एक्सपोर्ट पर जो बैन लगाया है गवर्नमेंट ने, उससे सरकार पे और ना ही फार्मर पे कोई इफेक्ट पड़ा है और ना ही देश में वीट क्राइसिस है, ये बात यहाँ पर कही गई है।
आगे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने एक बात बोली है कि एमएसपी से ऊपर डोमेस्टिक वीट प्राइस जो है वो रूल कर रहा है। मतलब है जो एमएसपी आपको पता है 2015 है, ठीक है, उससे भी ऊपर डोमेस्टिक मार्केट में जो वीट है वो सेल हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये प्लस पॉइंट है, अच्छे संकेत हैं। इससे क्या है कि किसानों को नुकसान नहीं हो रहा है। मेन चीज़ क्या होती है कि अगर एमएसपी से नीचे बिकता है मंडियों में तो वहाँ पर प्रॉब्लम आती है किसानों के लिए, लेकिन किसानों को एमएसपी से भी अच्छे दाम उनके गेहूं के मिल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये प्लस पॉइंट है, ये बात उन्होंने यहाँ पे कही है। तोमर ने यहाँ पर एक रिटर्न क्वेश्चन के रिप्लाई में राज्यसभा में ये बात कही है कि जो कंट्री का वीट प्रोडक्शन है वो भी बढ़ रहा है। अगर हम 2020-21 की बात करेंगे और उसके बाद 21-22 की बात कर लें पहले, तो 106.41 मिलियन टन प्रोडक्शन यहाँ पर हुआ है according to government third advance estimate. तो जो वीट का प्रोडक्शन है वो भी इंक्रीज हो रहा है, रिकॉर्ड प्रोडक्शन यहाँ पे हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं भारत के लिए प्लस पॉइंट है कि उसके पास अच्छा भंडार है गेहूं का, वो किसानों के लिए भी हितकर है और हमारे जो आम नागरिक हैं उनके लिए भी हितकर है, और फार्मर्स को भी एमएसपी से ज़्यादा दाम उनके गेहूं का मिल रहा है। इसलिए ना तो वीट का कोई क्राइसिस है कंट्री में और ना ही कोई एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है बैन एक्सपोर्ट पे जो बैन लगाया गया है वीट का उससे। तो ये यहाँ पर कहना है नरेंद्र सिंह तोमर जी का। आगे बात करेंगे तो excessive rain destroy 8 lakh hectare of crop in Maharashtra. तो महाराष्ट्र में लगभग 8 लाख हेक्टेयर क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय हो गई है केवल और केवल July Month की रेनफॉल से। अभी पूरा पूरा जो July Month है वो ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन अभी तक 8 लाख हेक्टेयर जो क्रॉप है महाराष्ट्र में वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है, वो तहस नहस हो चुकी है, नष्ट हो चुकी है केवल और केवल महाराष्ट्र में। यहाँ अगर बात करेंगे तो 11 और 12 जुलाई को इतनी हैवी रेन हुई जिससे लगभग 24 डिस्ट्रिक्ट्स में जो फार्मर्स हैं वो अफेक्टेड हुए और उनकी लगभग 8 लाख हेक्टेयर की जो क्रॉप है वो डैमेज हो गई। और ये मराठवाड़ा रीजन और विदर्भ रीजन में सबसे ज़्यादा नुकसान देखने को मिला है। तो कहीं ना कहीं बारिश से काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पर नुकसान अलग-अलग राज्यों में हो रहे हैं। ये केवल महाराष्ट्र की रिपोर्ट है। आगे बात करेंगे तो इसमें paddy, corn, soybean, cotton, toor, banana crop and other vegetable ऐसे हैं जो हैवीली डैमेज हुए हैं according to the state agriculture department of Maharashtra. आगे बात करेंगे तो जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है वो जो डैमेज हुआ है 21 जुलाई, वो टोटल यहाँ पे शो कर रहा है 21 जुलाई तक seventy nine sorry seven lakh ninety six thousand two hundred eighteen hectare जो एग्रीकल्चर लैंड है वो अफेक्टेड हुई है। ये बात एग्रीकल्चर के official department, state agriculture department से कही गई है। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़े लेवल पे ये लॉस हुआ है बारिश की वजह से, खासकर जुलाई में जो 11 और 12 जुलाई को जो वर्षा हुई है।
आगे बात करेंगे farmers farming must be treated with honours. Tomar ji ने ये बात कही है, हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर जी ने एक बात कही है कि farmers farming must be treated with honour. तो फार्मिंग को भी और फार्मर को भी ओनर के साथ ट्रीट किया जाए, सम्मान दिया जाए, ये बात यहाँ पे की गई है। तो agriculture minister Narendra Singh Tomar on Friday said farmer and farming should be treated with honour. यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो दो दिवसीय इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बात कही है और बोला है कि harnessing Indian agriculture for indigenous and global prosperity organise हुआ था ये with the collaboration of ICAR on the occasion of Amrit Mahotsav. आज़ादी का अमृत महोत्सव आपको पता है 75 साल पूरे हुए हैं भारत को आज़ाद हुए, तो इस साल जो भारत है वो आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेट कर रहा है। इसी दौरान दो दिवसीय इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में ये बात उन्होंने बोली है। उन्होंने यहाँ पे एक बात और बोली है, when Prime Minister Narendra Modi made a scheme to support farmer income, he name it at Kisan Samman Nidhi with a sense of pride. तो यहाँ पर कहीं ना कहीं गर्व होता है किसानों को भी और सरकार को अपने ऊपर कि किसानों के लिए किसान सम्मान निधि एक ऐसी योजना लेकर आए जिससे किसानों की इनकम डबल हो रही है, ये कहना है केंद्र सरकार का। आगे बात करेंगे collective effort under the leadership of PM है more than double the income of lakhs of farmer. तो यहाँ पे उन्होंने बोला है कि पीएम के लीडरशिप में कई सारे कलेक्टिव एफर्ट्स के तहत अगर हम देखें तो किसानों की डबल से भी कहीं ज़्यादा जो आय है वो बड़ी है, ये कहना है एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर का। The union minister for agriculture and farmers welfare Shri Narendra Singh Tomar said the agriculture sector and farmers are developing rapidly in the country. तो बहुत तेज़ी से डेवलप कर रहे हैं फार्मर और एग्रीकल्चर सेक्टर, ये कहना है उनका। और उनका कहना है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो कॉल था कि फार्मर की आय डबल हो, तो ऐसे कई सारे फार्मर हैं जिनकी जो आय है वो डबल से भी और ज़्यादा हो गई है। और ये कहीं ना कहीं कारण रहा है स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का साथ में एफर्ट करना और खासकर आईसीएआर और केवीके इसका भी साथ में सपोर्ट देना, ये कहीं ना कहीं कारण रहे कि कुछ किसानों के डबल से भी ज़्यादा आमदनी हो गई है, इनकम हो गई है, ये कहना है केंद्र सरकार का और एग्रीकल्चर मिनिस्टर का। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था which is the venue of the national conference of state agriculture and horticulture minister. तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो हुई है state agriculture and horticulture ministers की, वो कहाँ पर हुई है? तो आंसर है बेंगलोर। सभी स्टूडेंट ने सही आंसर किया था इस क्वेश्चन का। अब बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए उसके बाद इस वीडियो के स्पेशल क्वेश्चन की। ये हो गया पिछले वीडियो का क्वेश्चन। अब आज का जो क्वेश्चन है जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है वो है who has assume the charge as chairman of KVIC, Khadi and village industry commission. तो केवीआईसी का जो चेयरमैन का चार्ज है वो किसको मिला है?
ऑप्शन आपके चार हैं, मनोज कुमार, कार्तिक सोनी, दिनेश शर्मा और विनय कुमार सक्सेना। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का। और अगर आप इस वीडियो का पूरा PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे telegram channel से डाउनलोड कर पाएंगे। वहाँ पर आपको ये PDF free of cost available कर दिया जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और फ्रेंड्स, अब मिलेंगे एक और इम्पोर्टेंट जुलाई के फोर्थ वीक के इम्पोर्टेंट Agriculture Current Affairs के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।